तो फ्रेंड्स अगर आप भी ना अपने फ़ोन के Notification पैनल में अपना खुद का फ़ोटो या अपनी gf का फ़ोटो या अपनी वाइफ का फ़ोटो कुछ इस तरह से लगाना चाहते हैं ना और अपने दोस्त लोगों को चौंकाना चाहते हैं, तो बिना गलती किए और बिना इस वीडियो को स्किप किए आखिर तक देखते रहिए। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में ना मैं आपको जिस ट्रिक के बारे में बताऊंगा ना, उस ट्रिक की मदद से दोस्तों कोई भी फ़ोन में, छोटा हो या बड़ा हो, किसी भी सेट में अपना खुद का फ़ोटो या अपनी gf का फ़ोटो या अपनी पत्नी का photo Notification पैनल में लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा क्लियर होने वाला है, तो वीडियो को last tak देखिएगा और हम भी इस वीडियो को ना शुरू कर लेते हैं। दोस्तों मैं आपको सच बता रहा हूँ ना कि जब भी आप किसी के भी फ़ोन के Notification पैनल को ना इस तरह से स्लाइड कीजिएगा तो जैसा पैनल पहले आता था ना उसी तरह से आता है। और दोस्तों जब आप इस एप्लीकेशन का यूज कीजिएगा ना और अपने Notification पैनल में ना इस तरह से फ़ोटो लगाइएगा ना, तो यहाँ पे ना आपका दोस्त लोग यहाँ पे सच में बहुत ज़्यादा चौंकने वाला है। दोस्तों यहाँ पे ना मैं आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करूँगा, ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन मिनट का बनेगा, वीडियो को last tak dekhna है। और दोस्तों मैं चाहता हूँ कि इस बार के वीडियो पे ना कम से कम पाँच सौ लाइक का टारगेट हो सके। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना मैं आपको बता दूं कि वीडियो को यहाँ से आपको लाइक करना है। दोस्तों पहले भी हम आपको एक वीडियो दिए हुए थे जिसपे आप लोग पैंतालीस सौ लाइक के टारगेट को पूरा किए हुए थे, लेकिन दोस्तों इस बार के वीडियो पे ना मैं ज़्यादा नहीं बस पाँच सौ लाइक के टारगेट मांग रहा हूँ। तो लाइक के टारगेट को आपको यहाँ से पूरा करना है, लाइक कर देना है, यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर देना है। दोस्तों यहाँ पे ना आपको एक कमेंट भी करना है, कमेंट में आपको ये लिखना है कि आपके पास ना कौन से कंपनी का फ़ोन है, किस कंपनी का फ़ोन में आप यहाँ पे Notification पैनल में फ़ोटो लगाना चाहते हैं, उस कंपनी का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा या Notification लिख दीजिएगा। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे ना हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ओपन करना है और यहाँ पे ऐप्स लिंक दे दिए रहेंगे, जिस पे टच करके दोस्तों सबसे पहले ना उस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। या दोस्तों अगर आपको यहाँ पे लगता है कि वहाँ से हमें नहीं डाउनलोड करना है लिंक पे टच करके, तो अब आपको यहाँ पे ना प्ले स्टोर को ओपन करना होगा और प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर देना होगा। दोस्तों इस एप्लीकेशन की मदद से नहीं दोस्तों यहाँ पे ना अपना खुद का फोटो या अपनी जेब का फोटो लगा सकते हैं, जो कि देखने में ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना स्टार्ट वाले ऑप्शन पे टच कीजिएगा, स्टार्ट कर दीजिएगा। ये जो भी अलाउ परमिशन मांगेगा ना आपको ये सारा का सारा अलाउ परमिशन अपने फ़ोन में दे देना।